हेलो दोस्तों, नमस्कार। sarkari notification में आप सभी का स्वागत है। आज हम फिर एक नए नोटिफिकेशन के साथ आप लोगों के सामने उपस्थित हुए हैं। तो यह जो नोटिफिकेशन आया है यह UPPCL से है, टेक्नीशियन की भर्ती है। तो यदि आप लोग हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और वीडियो के अंत तक बने रहें ताकि हम लोग देख सकें कि इस वीडियो में कितना वेतन होगा, इस फॉर्म को भरने के लिए क्या अंतिम डेट होगी और इस फॉर्म को भरने के लिए हमें क्या-क्या आवश्यकता होगी, हमारा क्या सिलेबस होगा, इस एग्जाम में क्या-क्या पूछा जाएगा, इस फॉर्म को पूरा फिल करने के लिए कहीं कोई गलती ना हो जाए तो इस वीडियो को ज़रूर देखें, पूरा अंत तक देखें। आप लोग वीडियो बीच में ही छोड़ देते हैं तो ऐसा ना करें। और यदि वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, हमें सपोर्ट करें। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और सब्सक्राइब के बगल में बेल की घंटी को ज़रूर दबा दें ताकि जैसे ही मैं अगले नोटिफिकेशन की वीडियो अपलोड करूं आप लोगों तक नोटिफिकेशन पहुंच जाए और आप लोग नए फॉर्म को अप्लाई कर सकें। तो आइए शुरू करते हैं, देखते हैं इस नोटिफिकेशन में क्या दिया गया है, कितनी पोस्ट हैं। तो हम लोग आ चुके हैं नोटिफिकेशन में, नोटिफिकेशन ओपन कर लिया है। तो आइए देख लेते हैं नोटिफिकेशन में क्या क्या दिया गया है। नोटिफिकेशन में सबसे पहले ऊपर दिया गया है कि जो हमारा एग्जाम होगा वह होगा सीबीटी बेस पर, यानी कि जो हमारा एग्जाम होगा वह ऑनलाइन होगा, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा, लिखित होगा और यह समूह ग की परीक्षा होगी, सीधी भर्ती होगी। तो आइए चलिए नोटिफिकेशन को पूरा पढ़ते हैं और देख लेते हैं क्या-क्या दिया गया है। तो पहले ही पेज पर दिया गया है पद कोड नंबर। जब हम फॉर्म को अप्लाई करेंगे तो यह पद कोड नंबर की आवश्यकता होगी, तो इसलिए आप लोग इस पद कोड नंबर को देख लें। पद का नाम टेक्नीशियन विद्युत, आरक्षित के लिए 245 पोस्ट है और अन्य पिछड़ा वर्ग नॉन क्रीमी लेयर 164 पोस्ट, अनुसूचित जाति 127 पोस्ट, अनुसूचित जनजाति 12 पोस्ट और आर्थिक रूप से कमजोर सामान्य वर्ग 60 पोस्ट दी गई है। तो इस फॉर्म को कैसे अप्लाई करना है, इसकी अंतिम डेट क्या है, सभी पर हम बात करेंगे। तो आइए देख लेते हैं इसकी सैलरी कितनी होगी, इसका वेतनमान कितना होगा। तो इसका वेतनमान जो होगा वह होगा वेतन मैट्रिक्स लेवल फोर रुपये सत्ताईस हज़ार दो सौ और जो अन्य भत्ते होंगे वे अलग से मिलेंगे। इसकी शैक्षिक आहारता जो होंगी वह इस बॉक्स में दिया गया है, इस बॉक्स को पढ़ लें, इस बॉक्स को पढ़ लें और इसमें सभी आपकी योग्यताएं दी गई हैं। प्रमाण पत्र कहाँ से होना चाहिए, इलेक्ट्रीशियन, इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रिकल कौशल विकास के अंतर्गत विद्युत वितरण में कहाँ से, तो कहाँ से आप उत्तीर्ण होने चाहिए सभी चीज़ के बारे में दिया गया है। तो आगे देखते हैं, इसकी जो न्यूनतम आयु होगी वह 18 से 40 वर्ष होगी और जो अंतिम तिथि होगी जहाँ तक आयु आपकी गिनी जाएगी वह होगी 1/1/2020। जो आयु में आपको छूट दी जाएगी वह इसके नीचे पॉइंट नंबर 4 में दिया गया है। नियम के अनुसार, जिस नियम के अनुसार आपको छूट दी जाएगी, इस पॉइंट नंबर 4 को जरूर पढ़ लें। इसमें सभी डिटेल दी गई हैं कि इसमें कितनी छूट दी जाएगी। तो इसमें जो फीस होगी वह अनुसूचित जाति और जनजाति के लिए, जैसे अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति श्रेणी के लिए जो होगी फीस वह 700 रुपये होगी और अन्य सामान्य श्रेणियों के लिए 1000 रुपये होगी। तो आप लोग इसे ऑनलाइन बैंकिंग के द्वारा भी जमा करा सकते हैं और ऑफलाइन भी जमा करा सकते हैं, चालान के द्वारा यह जमा होगा। तो इसकी वेबसाइट जो होगी वह W W U P P C L dot O R G होगी। वहाँ पर आप जाकर इस नोटिफिकेशन को भी फुल पढ़ें और तभी फॉर्म को अप्लाई करें, वरना आप फॉर्म को भरने में त्रुटियां हो सकती हैं। यदि आपको फॉर्म भरने में कोई त्रुटि होती है तो हम आपके फॉर्म को भर देंगे। हम आपको डिस्क्रिप्शन में Email id दे देंगे जहां पर आपको कोई पुराना फॉर्म या आप फुल डिटेल एक पेज पर नोट डाउन करके हमें पीडीएफ के द्वारा उस पर मेल पर भेज दें, हम आपके फॉर्म को भर देंगे और जो पेमेंट होगी वह आपको देनी होगी। तो आगे आइए देख लेते हैं इसकी जो डेट होगी फॉर्म को भरने की वह क्या होगी। तो इसका देख लेते हैं सिलेबस क्या है। तो इसका सिलेबस जो होगा दो भाग में एग्जाम होगा। जो पहला एग्जाम होगा वह सी सीबीटी तो एग्जाम है ही, जो पहला होगा वह सीसीसी बेस पर, जो ट्रिपल सी हम लोग करते हैं जिसका सर्टिफिकेट कंप्यूटर ज्ञान के लिए होता है, उसी बेस पर इनका पहला एग्जाम होगा जो 50 नंबर का होगा, जो पर क्वेश्चन एक अंक का होगा और 50 अंकों का होगा। एक गलत क्वेश्चन पर एक बटे चार यानी कि पॉइंट टू फाइव अंक काट लिया जाएगा। और इस परीक्षा में आपको 20 अंक लाना अनिवार्य है। यदि आपके 20 अंक से कम होते हैं तो आप फेल माने जाएंगे, आप अगले एग्जाम में भाग नहीं ले सकते। इसलिए आपको कंप्यूटर ज्ञान में 20 अंक लाना अनिवार्य होगा और फिर उसके बाद ही आप दूसरे एग्जाम में बैठ सकते हैं, यानी कि सेकंड पेपर में बैठ सकते हैं। सेकंड पेपर जो होगा वह भी एक अंक का एक क्वेश्चन होगा, 200 क्वेश्चन होंगे और जो क्वेश्चन गलत होगा उसका माइनस मार्किंग होगा, यानी कि 0.25 अंक काट लिया जाएगा, यानी कि एक बटे चार माइनस मार्किंग होगी। तो इसका जो सिलेबस है वह है सामान्य अध्ययन एवं तकनीकी ज्ञान 20 प्रश्न होंगे, 20 अंक के होंगे। और दूसरा होगा सामान्य हिंदी हाई स्कूल सामान्य स्तर पर होगा, इसके 15 प्रश्न होंगे, 15 अंक के होंगे। जो सामान्य इंग्लिश होगा हाई स्कूल बेस पर यह भी होगा, यह भी 15 प्रश्न और 15 अंक के होंगे। और जो फोर्थ नंबर पर है वह तकनीकी विषयक ज्ञान होगा, 150 नंबर का होगा और 150 क्वेश्चन होंगे। इस प्रकार कुल मिलाकर 200 प्रश्न आपके बनेंगे। और इसमें भी आपको 30.5% अंक लाना अनिवार्य है, अन्यथा आप फेल माने जाएंगे, यानी कि 67 अंक आपको लाने ही होंगे। 67 अंक आपको लाने ही होंगे। पेपर में 200 में से 67 अंक आपको लाने होंगे, तभी आपके चयन प्रक्रिया आगे बढ़ेगी, अन्यथा आप चयन प्रक्रिया से बाहर हो जाएंगे। तो आप लोग देख लें, फॉर्म को भरने से पूर्व पूरा सिलेबस देख लें, पूरा नोटिफिकेशन पढ़ लें, तभी फॉर्म को भरें। तो आइए अब इसकी हम डेट देख लेते हैं, यह फॉर्म कब और कैसे अप्लाई करना है। तो इसको फॉर्म भरने की जो ऑनलाइन डेट स्टार्ट होगी वह एक सात दो हज़ार बीस से बाईस सात दो हज़ार बीस को हो चुकी है। तो बाईस सात दो हज़ार बीस तक यह फॉर्म भरा जाएगा। यह फॉर्म चालू हो चुका है, आप लोग इस फॉर्म को भरना स्टार्ट कर दें। यदि फॉर्म भरने में कोई दिक्कत आ रही है तो हमारे Email id पर हमसे संपर्क जरूर करें, कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, मैं आपकी मदद करूंगा। और जो नेट बैंकिंग से फीस जमा करने की डेट होगी वह एक सात दो हज़ार बीस से बाईस सात दो हज़ार बीस के बीच होगी। और जो चालान जमा करने के लिए होगा वह चालान भारतीय स्टेट बैंक का ही चालान होगा। यह जमा करने की अंतिम तारीख 27 यानी कि बाईस सात दो हज़ार बीस तक आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं। और जो भरने की डेट होगी वह चौबीस सात दो हज़ार बीस तक होगी। और परीक्षा की अवधि आपको अगस्त 2020 के द्वितीय सप्ताह में संभावित है, इसमें ही होगी। तो यह नोटिफिकेशन था तो जो आप लोगों के लिए था। तो आप लोग को यह वीडियो कैसे लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। यदि कोई गलती होती है तो वह भी कमेंट बॉक्स में बताएं ताकि हम उस गलती को सुधार सकें। और जो इसकी वेबसाइट है वह है W W W dot U P P C L dot O R G. इसकी ही वेबसाइट पर जाकर फॉर्म को भरें और अदर वेबसाइट पर न जाएं। और मैं अब आपको अगले वीडियो में बताऊंगा कि आप इस फॉर्म को कैसे अप्लाई कर सकते हैं। तो हमारे अगले वीडियो को तक फिर मिलते हैं। नमस्कार दोस्तों।